हेलो दोस्तों, अगर आप अपना करियर IT field के अंदर बनाना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी मेरा YouTube channel subscribe कीजिए। YouTube channel को सब्सक्राइब करने के लिए YouTube open कीजिएगा, यहाँ पर सर्च बार में Vishesh Malik टाइप कीजिएगा तो सबसे पहले मेरा चैनल का ही आपको लिंक दिखाई देगा। चैनल पर आने के बाद यहाँ पर सब्सक्राइब पर क्लिक कीजिए। सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन को चेक मार्क कीजिए सेव, ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको डिस्प्ले हो जब भी मैं कोई भी अपनी नई वीडियो अपलोड करूँ। अब सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पर प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर विंडो सर्वर 2012 की हिंदी में वीडियो देख सकते हैं जो कि 126 है, CCNA switching 41, CCNA routing 72, ये बहुत सारी वीडियो। दोस्तों मेरा चैनल जो है वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा चैनल है विंडो सर्वर 2012 की वीडियोस का। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Vishesh Malik है। इस वीडियो में हम लोग Linux operating system की बेसिक कमांड्स को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग जो Linux operating system की बेसिक कमांड डिस्कस करने वाले हैं वो है cp, mv, free and fdisk। ये चार कमांड दोस्तों हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए मैं वापस अपनी linux operating system की मशीन पर चलता हूं और यहां पर आकर मैं टर्मिनल ओपन करता हूं। देखिए दोस्तों, सबसे पहली जो कमांड हम लोग यूज करने वाले हैं वो है cp। दोस्तों cp command जो है वो Linux operating system के अंदर हम लोग स्पेशली यूज करते हैं किसी भी फाइल के कंटेंट को कॉपी करने के लिए या फिर डायरेक्टरी को कॉपी करने के लिए एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर। अब हम लोग इसका यूज कैसे करते हैं दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर एक फाइल के कंटेंट आपको शो करता हूँ। कैट स्पेस रूट पार्टीशन के अंदर etc directory के अंदर एक passwd नाम की फाइल होती है। इस फाइल के अंदर ये कुछ कंटेंट रखे हुए हैं जिसे मैं कॉपी करना चाहता हूं एक फाइल के अंदर। तो मैं यहाँ पर एक टच से एक विशु नाम की ब्लैंक फाइल क्रिएट कर लेता हूं और आप यहां पर ls command के द्वारा देख सकते हैं कि विशु नाम की जो फाइल है वो क्रिएट हो चुकी है। चाहे तो आप यहां पर कंफर्म करने के लिए कैट विशु करके आप इसका कंटेंट देख सकते हैं कि इसके अंदर अभी कोई भी कंटेंट नहीं है। अब अगर आप passwd file के कंप्लीट कंटेंट को कॉपी करना चाहते हैं विशु फाइल के अंदर, तो दोस्तों उसके लिए हम लोग कमांड यूज करते हैं cp space file name, किस फाइल का कंटेंट आपको कॉपी करना है उस फाइल का पाथ प्रोवाइड कीजिएगा, स्पेस किस फाइल में कॉपी करना चाहते हो। तो दोस्तों यहां पर मैं passwd file का कंटेंट विशु फाइल के अंदर कॉपी करना चाहता हूं cp command के द्वारा। तो ये कमांड टाइप करके आप जस्ट एंटर की प्रेस कीजिएगा। अब यहां से आपसे कंफर्मेशन ले रहा है।
कंफर्मेशन के लिए आप Y press कीजिएगा, टाइप करके एंटर की प्रेस कर दीजिए और दोस्तों passwd file के कंटेंट जो है वो विशु फाइल के अंदर कॉपी हो गए हैं। कंफर्म करने के लिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर passwd file के कंटेंट अगेन शो करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं passwd file के अंदर कंप्लीट कंटेंट शो हो रहे हैं। के साथ साथ आप यहाँ पर अब विशु फाइल के अंदर भी देख सकते हैं कि कंटेंट कॉपी हुए हैं या नहीं हुए हैं। टाइप करके एंटर की प्रेस कीजिए और यहाँ पर भी दोस्तों आप देख सकते हैं कि विशु फाइल के अंदर भी कंटेंट कॉपी हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरह हम लोग cp command के द्वारा किसी भी फाइल के कंटेंट कॉपी करते हैं दूसरी फाइल के अंदर। अब दोस्तों ये तो थे फाइल के कंटेंट कॉपी करने के लिए, फाइल कॉपी करने के लिए। अब हम लोग डिस्कस करेंगे अगर आप Linux operating system की किसी भी डायरेक्टरी को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर कॉपी करना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक etc नाम की डायरेक्टरी है। तो दोस्तों इस etc नाम की डायरेक्टरी को मैं रूट पार्टीशन से डेस्कटॉप पर कॉपी करना चाहता हूं। आप यहां पर देख सकते हैं कि डेस्कटॉप पर अभी कोई भी etc नाम की डायरेक्टरी अवेलेबल नहीं है आपके पास। <coughs> तो उसको कॉपी करने के लिए cp space directory name etc को कॉपी करना है। कहां पर करना चाहते हैं तो यहां पर दोस्तों आपको डेस्कटॉप का पाथ देना पड़ेगा। तो डेस्कटॉप का पाथ देने के लिए रूट पार्टीशन के अंदर रूट डायरेक्टरी के अंदर डेस्कटॉप नाम की डायरेक्टरी पर मुझे इसको कॉपी करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर एक चीज आप ध्यान से सुनिएगा, अगर आप डायरेक्टरी को कॉपी करना चाहते हैं तो जैसे आप cp directory name और कहाँ पर कॉपी करना है टाइप करके एंटर की प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ये एरर आएगा, क्योंकि दोस्तों डायरेक्टरी के अंदर बहुत सारे कंटेंट भी अवेलेबल होते हैं, सब डायरेक्टरीज एंड फाइल। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, -rf use करेंगे आप, रिकर्सिव एंड फोर्सफुली टाइप करके आप एंटर की प्रेस कर दीजिए और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस डायरेक्टरी के जो कंटेंट है etc नाम की डायरेक्टरी के कंटेंट डेस्कटॉप पर कॉपी हो रहे हैं। इसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा और आप देख सकते हैं दोस्तों आपकी कमांड जो है वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुकी है। ls करके आप चेक करेंगे क्या इस लोकेशन पर etc directory available है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रूट पार्टीशन के अंदर भी etc directory available है। के साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी डेस्कटॉप पर भी आपकी etc नाम की डायरेक्टरी अवेलेबल हो चुकी है। तो इस तरह दोस्तों हम लोग Linux operating system के अंदर Cp command use करते हैं। इसके बाद सेकंड कमांड आती है mv। दोस्तों mv command हम लोग यूज करते हैं मूव करने के लिए, यानी कि एक फाइल के कंटेंट या किसी भी डायरेक्टरी को एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पर मूव करने के लिए। जैसे कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर हम लोग कट यूज करते हैं, कट पेस्ट। इसी तरह linux operating system के अंदर हम लोग यूज करते हैं mv command. जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर <clears throat> आपको शो करूं तो कैट स्पेस विशु फाइल के अंदर कुछ कंटेंट रखे हुए हैं, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर एक अनदर ब्लैंक फाइल क्रिएट करूं टच कमांड के द्वारा, टच स्पेस विशेष फाइल, मैं एक ब्लैंक विशेष फाइल मैंने क्रिएट की। अब मैं विशु फाइल के कंटेंट कट करके विशेष के अंदर रखना चाहता हूं, यानी कि मूव करना चाहता हूं। तो इसके लिए हम लोग कमांड यूज करते हैं mv space, कहां से आपको मूव करना है विशु फाइल के अंदर से, और कहां पर करना चाहते हैं विशेष फाइल के अंदर। टाइप करके एंटर की प्रेस कीजिए। ओवरराइट करने के लिए कंफर्मेशन दे रहा है, वाई प्रेस कीजिएगा और एंटर की प्रेस कीजिए। अब दोस्तों अगर मैं यहां पर आपको शो करूं कैट स्पेस विशु, आप देख सकते हैं वहां पर सभी कंटेंट जो है वो अवेलेबल नहीं है यहाँ पर। और अगर आप यहाँ पर विशेष फाइल के अंदर देखते हैं तो आपको कंप्लीट कंटेंट आपको शो होंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह हम लोग <coughs> एक फाइल के कंटेंट मूव करा सकते हैं दूसरी फाइल के अंदर। दोस्तों इसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि मैं यहां पर आपको अगर शो करूं तो मेरे पास में एक अगेन etc नाम की डायरेक्टरी है, इसे मैं मूव करना चाहता हूं टेम्प डायरेक्टरी के अंदर। ठीक है दोस्तों, जैसे कि इसके लिए हम लोग कमांड जो यूज करते हैं mv space, तो यहां पर स्पेस डाल के जिस डायरेक्टरी को आप मूव करना चाहते हैं और जहां पर आप मूव करना चाहते हैं, जैसे कि TMP directory के अंदर टाइप करके जस्ट आप एंटर की प्रेस कीजिए और आप यहां पर देख सकते हैं कि कमांड जो है वो सक्सेसफुली रन हो चुकी है। सबसे पहले हम लोग कंफर्म करने के लिए ls command use करेंगे। ls command run करते ही दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो पहले यहाँ पर etc directory available थी वो अब आपको यहाँ पर अवेलेबल नहीं हो रही है, देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगर मैं यहाँ पर टेम्प डायरेक्टरी के अंदर चेक करूं क्या etc नाम की डायरेक्टरी यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं, तो ls space temp type करके एंटर की प्रेस कीजिए और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर etc directory available है। तो इस तरह दोस्तों हम लोग Linux operating system के अंदर mv command use करते हैं किसी भी फाइल या डायरेक्टरी के कंटेंट को मूव करने के लिए। दोस्तों इसके बाद जो हम लोग थर्ड कमांड यूज करने वाले हैं वो है Free. दोस्तों Free जो है वो Linux operating system के अंदर यूज की जाती है रैम की इंफॉर्मेशन चेक करने के लिए। जैसे कि तो Free टाइप करके जैसे ही हम लोग एंटर की प्रेस करते हैं तो आपकी मशीन के अंदर टोटल रैम कितनी है, स्वैप मेमोरी कितनी है, वो आपको शो होता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, जैसे ही हम लोग Free टाइप करके एंटर की प्रेस करते हैं, मैम यानी कि मेमोरी की इंफॉर्मेशन आपको शो करता है, के साथ साथ स्वैप की इंफॉर्मेशन भी आपको शो करता है, स्वैप पार्टीशन की इंफॉर्मेशन। दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं आपकी मशीन के अंदर टोटल मेमोरी कितनी है, ये साइज आपको केबी में शो कर रहा है। यूज कितनी हो रही है रैम, Free कितनी, कितने केबी है, शेयर्ड कितना है, बफर कितना है और कैशे कितना यूज हो रहा है। के साथ साथ आप यहीं पर देख सकते हैं कि आपकी मशीन के अंदर टोटल स्वैप मेमोरी कितना है, यूज कितना हो रहा है और Free कितना है। दोस्तों यही साइज अगर आपको ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में देखना है तो -h use कीजिएगा Free के साथ, टाइप करके एंटर की प्रेस कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अब आपको मेमोरी जो है, टोटल मेमोरी कितनी है, यूज कितना हो रहा है, Free कितना है, शेयर्ड कितना है, ये आप यहाँ से देख सकते हैं। के साथ साथ स्वैप मेमोरी कितनी है आपकी मशीन के अंदर, यूज कितना हो रहा है, Free कितना है, ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में यानी कि MB, GB, TB, PB के अकॉर्डिंग आपको शो करता है। तो इस तरह दोस्तों हम लोग Linux operating system के अंदर Free कमांड यूज करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट कमांड जो हम लोग यूज करने वाले हैं वो है दोस्तों Fdisk। देखिए दोस्तों Fdisk जो है वो आपकी मशीन की हार्ड डिस्क की इंफॉर्मेशन शो करता है Linux operating system के अंदर। जैसे कि Fdisk space -l use कीजिएगा। तो Fdisk के साथ -l command जैसे हम लोग टाइप करके एंटर की प्रेस करते हैं तो आपकी मशीन के अंदर हार्ड डिस्क की कंप्लीट इंफॉर्मेशन शो कर देता है। जैसे कि आपकी जो हार्ड डिस्क है वो किस लोकेशन पर सेव है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रूट पार्टीशन के अंदर देव डायरेक्टरी के अंदर SDA के नाम से आपकी हार्ड डिस्क अवेलेबल है। टोटल उसका साइज क्या है, यही साइज आपको यहाँ पर GB में शो कर रहा है और यहीं पर ये साइज आपको बाइट्स में शो कर रहा है। इस हार्ड डिस्क के अंदर टोटल कितने सेक्टर्स अवेलेबल हैं और एक सेक्टर के अंदर आप कितना डेटा सेव कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपके सेक्टर का साइज भी शो कर रहा है 512 बाइट्स के साथ साथ यहाँ पर आपको शो कर रहा है कि आपकी मशीन के अंदर टोटल कितने पार्टीशंस अवेलेबल हैं या आपकी हार्ड डिस्क में टोटल कितने पार्टीशन हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं आपकी मशीन के अंदर टोटल 3 पार्टीशन अवेलेबल है। उनका स्टार्टिंग सेक्टर क्या है, एंडिंग सेक्टर क्या है, ये आप यहाँ पर इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने 4 कमांड को डिस्कस किया है। पहले थी हमारी cp, second थी mv, third थी Free, फोर्थ थी हमारी Fdisk। तो इस वीडियो में दोस्तों यही 4 कमांड। आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर अगेन बेसिक कमांड्स को कंटिन्यू रखेंगे।